उधारण चार सिद्ध कीजिये की एक धन कॉस थीटा रिण साइन की घात दो थीटा बटा साइन थीटा धन साइन थीटा गुणा कॉस थीटा बराबर कॉट थीटा हल हल में बाया पक्ष लेंगे हम बराबर एक धन कॉस थीटा रिण साइन की घात दो थीटा बटा साइन थीटा धन साइन थीटा गुड़ा कॉस थीटा बराबर यहां पर हम एक धन कॉस थीटा को कॉस थीटा धन एक लिख सकते हैं साइन की घात दो थीटा बटा हर में पहला पद साइन थीटा धन दूसरा पद साइन थीटा गुड़ा कॉस थीटा इसमें हम साइन थीटा का उभेनिश निकाल लेंगे साइन थीटा तो कोश्टक में बचेंगा एक धन कॉस थीटा बराबर कॉस थीटा का कॉस थीटा और चुकि हम जानते हैं कि एक रिण साइन की घात दो थीटा जो होता है उसका मान होता है कॉस की घात दो थीटा तो धन कॉस की घात दो थीटा हमने लिख लिया बटा साइन थीटा और कोश्टक में एक धन कॉस थीटा या अंश में कॉस थीटा धन कॉस की गात दो थीटा में दोनों पक्षों से हम कॉस थीटा को भेनिश निकालेंगे तो कोश्टक में हमें प्राप्त होंगा एक धन कॉस थीटा बटा साइन थीटा और कोश्टक में एक धन कॉस थीटा तो यहाँ पे आंश और हर में एक धन कॉस थीटा कट जाएंगा और हमें प्राप्त होंगा कॉस थीटा बटा साइन थीटा जिसका मान cos theta बटा sin theta हम जानते है यह cot theta होता है तो cot theta हो गया यह जो है cot theta यह हमें सिद्ध करना था यह हमारा दायाँ पक्ष है तो इस तरह से हमने उधारण 4 को कि में बायाँ पक्ष को लेते वे दायाँ पक्ष प्राप्त किया तो यह हमारा दायाँ का हल है